राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट आज के समय में सबसे बड़ा हथियार है एक स्टूडेंट्स के पास गवर्नमेंट की नाकामयाबी और उनकी नाकामिया नाकामी को छुपाने का। और ऐसा ही एक आरटीआई लगाई थी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन में और उसका जो रिप्लाई आया है आप देखकर चौंक जाएंगे। एसएससी ने फिर से झूठ बोला, फिर से झूठ बोलते हुए पकड़ी गई है। और अब ऐसा मान के चलिए सब कुछ और ज़्यादा डिले होने वाला है, क्योंकि जैसा एसएससी ने कुछ समय पहले कुछ मीडिया रिपोर्ट आई थी, वहाँ पे एसएससी के कुछ हाई ऑफिशियल्स से उनका इंटरव्यू लिया गया था। उस इंटरव्यू को देखकर जैसा मैंने आपको बताया हुआ था कि ऐसा प्रतीत हो रहा था कि आने वाले समय में सब कुछ सही हो जाएगा, सब कुछ सही तरीके से एसएससी फिर से काम करेगी। लेकिन अब आरटीआई रिप्लाई तो गलत हो नहीं सकता, तो आरटीआई रिप्लाई में एसएससी की चोरी फिर से पकड़ी गई और ये तो खुलेआम झूठ बोलते पकड़े गए हैं। आरटीआई आपको दिखाता हूँ, देख लीजिए। पहले आरटीआई जो फाइलिंग की डेट थी 19 जून 2020 को फाइल की गई थी और इसका जो अभी दिया गया है रिप्लाई वो है 10 जुलाई 2020 को। देखिए आरटीआई में ये कुछ क्वेश्चंस पूछे गए थे, अब उसका इफेक्ट कैसे पड़ेगा हमारे रिजल्ट पे और अपकमिंग एग्जामिनेशन पे वो देखिएगा। क्वेश्चन था, SSC has constituted a committee to look into the complaints of students regarding rewarding UFM in descriptive paper in above mention issue. तो यहाँ पर कहा गया था कि एसएससी ने जो एक कमेटी बनाई थी यूएफएम से रिलेटेड, जिसमें स्टूडेंट्स को जब जीरो नंबर्स दिए गए थे, तो कुछ क्वेश्चंस ये हैं। Name of the members of the committee, committee के जितने मेंबर्स हैं उनके नाम बताओ। Details of meeting held by the committee members till date, अभी तक जितनी भी मीटिंग हुई है कमेटी मेंबर्स के द्वारा उसकी डिटेल दीजिए। Time by which committee will submit its report, कब तक कमेटी अपनी रिपोर्ट सबमिट कर देगी फाइनल। क्वेश्चन नंबर चार था, whether more meetings are scheduled, if yes the details thereof. अब क्या और भी ज़्यादा मीटिंग शेड्यूल की गई हैं, अगर हाँ तो हमको उसकी डिटेल दीजिए। तो इसका जो रिप्लाई आया है आप खुद देख लीजिए। वही पुराना बहाना, जो एक बहाना मिल गया एसएससी को हाल फिलहाल, वो है lockdown situation, COVID nineteen pandemic, the committee may take some more time for giving its recommendations. Lockdown situation के कारण कमेटी को थोड़ा और समय लगेगा रिकमेंड, जो कमेटी और कमेटी का उनकी रिकमेंडेशन देने में। मतलब कि कमेटी ने अभी तक रिकमेंडेशन ही नहीं दी है। जो पहले मीडिया रिपोर्ट आई थी उसके अकॉर्डिंग कमेटी ने सब कुछ, कमेटी बैठ चुकी है, काम कर चुकी है और जो जुलाई के फर्स्ट वीक में रिजल्ट आ सकता है, आ, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं है। अब देख लें पूरा जुलाई महीना, आधा तो जुलाई ख़त्म होने को है, लेकिन अभी तक इन, इन्होंने कोई रिकमेंडेशन नहीं दी है। आगे लिखा है no further information can be divulged, और भी ज़्यादा कोई भी जो फर्दर इन्फॉर्मेशन है उसको नहीं बताया जा सकता। ऐसा लग रहा है कि कमेटी, हमने पहली बात तो इन्होंने पहले रिकमेंडेशन नहीं दी है, जो इन कमेटी के जो फाइनल रिपोर्ट है, जो इनका फाइनल कंक्लूजन है वो दिया नहीं है। और दूसरी चीज़, जो ये छोटे मोटे क्वेश्चन पूछे गए हैं कि कमेटी की कितनी मीटिंग हुई है, कितने मेंबर्स हैं, क्या क्या अभी डिसीजन लिए गए हैं और आने वाले समय में कोई मीटिंग है, तो इसको देने से मना कर दिया है कि ये हम कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन है, इसको नहीं दे सकते। ऐसा लग रहा है कि ये जो इन्फॉर्मेशन इन्फॉर्मेशन हमने पूछी है एसएससी से, ये एक नेशनल सिक्योरिटी से रिलेटेड है। ऐसा लग रहा है कि कोई खुफिया हमने जानकारी इनसे पूछ ली है, कोई जिससे भारत की अखंडता एकता को मतलब एक खतरा हो। तो एसएससी ने जानबूझ के इसका रिप्लाई नहीं दिया है। तो आप देख सकते हैं कि कितनी ढीले तरीके से काम किया जा रहा है एसएससी में। एक तो आठ महीने आठ महीने से ज़्यादा ऊपर हो गया, ना ही SSC CGL 2018 का रिजल्ट आया, ना ही एमटीएस 2019 का रिजल्ट आया है, ना ही सीएचएसएल का रिजल्ट आया है, जिसकी वजह से जो प्रोसेस आगे रुकी हुई है। और आप देख रहे हैं कोविड नाइन्टीन के कारण CHSL की एग्ज़ाम भी लगभग डिले ही होने वाली है, क्योंकि सारी परीक्षाएं डिले हो ही रही हैं। तो इस तरह से अगर रवैया रहा तो रिजल्ट और ज़्यादा डिले होने की उम्मीद है। अब उम्मीद कि आप लगभग उम्मीद हो डिले ज़्यादा होगा ही। और आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि English Grammar Made Easy हमारा जो पेज है इंस्टाग्राम पे, उसको ज़रूर फॉलो कर लें। नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए है, वहाँ पर आपको बहुत ही अच्छा कंटेंट प्रोवाइड किया जा रहा है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें।